नमसर्वेभ्या, व्योम सम्स्कुत पाठशालायाह, लगुजिद्धान्तकों मुदी द्वितीय भागे, नवमाध्यायस्य, द्वाधशं पाठं अध्य पश्यामह, नवमाध्यायस्य, साराम्शह, अत्र उच्यते ये नाक्षर समामनायम, अधिगम्य महेश्वरात, कृच्नम् व्याकरणं, प्रोक्तंत, स्मय पाणिनये नमह, वाक्यकारं, वररुजिं, भाष्यकारं, पतंजलिं, पाणि निम्सूत्रकारंच, प्रणतोस्मिमुनित्रयं, नत्वासरस्वतीम, देवीं, शुद्धां, गु यारांताह, शब्दाह, अधिताह, प्रायेन, ततह, थकारांताह, कश्चित शब्दाह, अपी, द्रष्टाह, तत्र, दकारांत शब्दाह, इति, यदावयं, चिंतयामह, तत्र, सामान्य शब्दाह, भवती, सुहृद्ध शब्दाह, तत्र, नकश्चित विशेष, प्रक् अन्यत्र सर्वत्रापि दकारस्य वश्रवणं सुहृदव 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 सुह सुपाद इती, सुपाद सुपाद सुपादव सुपादः, अत्रापी समानरीत्या रूपाणी प्रायेन भवंती, यत्र भसम्या अस्ती, तत्र पादहपत इत्यनेना पदादेशो भवती इती विशेशह, अतह सुपादम सुपादव सुपदह, सुपदा, सुपाद्भ्या सुपाद भी दीरगाह मूल शब्दे अस्ति किन्तु भसम्यायाम हरस्वह श्रुयते इति विशेशाह ततनह सर्वनाम शब्दान यदा पश्यामह चत्वारह अत्यंतम प्रसिद्धाह त्रयाह शब्दाह यद तद एतद इतितु भाषायाम अत्यंतम आधिक्येन उपयुज्यमाना शब्दाह त्यद इतितु विरलह श्ति रूपानीतु समानरीत्या भवंती त्यदाध्यत्वं पररूपं सर्वत्रभवती एन अदंतत्वं संपध्यते ततह अदंत सर्वनामकार्यानी जसशी सर्वनामनस्मै नसिंग्यों हुस माच्मिनऊ आमिसर्वनामनसूट इति सूत्रानी प्रवर्तांते यत्र अनंत्यह तकारह दकारोवा अस्ति एतेशु तरिशुवपी तकारयवा अस्ति तत्र धकारस्य उदाहरणम् अग्रे अदस्च शब्दे लभ्यते, अधुनात्र सर्वत्रापी अनंत्यस्य तकारस्य स्थाने सकारादेशह भवति, तदा स, स्य, एस इति भवति, रुत्वे विसर्गे, शत्वे खृते, सह, स्यह, एशह इति रूपानी भवंति. एतद शब्दस्य विशये द्वितीयाट उस्वेनहा इत्यनेन एनादेशह भवती अन्वादेशप्रसंगे अध्यायस्य मुख्या भागहा युश्मद अस्मद एतयो शब्दयोहो रूपसिद्धव यापितह तत्र बहुधा अस्माभिही प्रकारद द्वयेन रूपसिद्धिय अधीत सकृत अष्टाध्याई क्रमेन सकृत्य लगुकोमदी क्रमेन अतहा तत्र विशिष्यवक्तव्यम अधिकम नास्ति तथा पी सर्वदास्मर्तव्यह अमशह युश्मद अस्मद एतयोहो प्रक्रिया सर्वदा भागत्रये द्रश्टव्या आदो प्रत्ययादेशह कह एति तत्र अष्टाध्याई क्रमेन सूत्राणिक ज्यायन्ते चेत ज्यायते अन्याह कोपिमार्गह नास्ति. विश्मलस्मत्भ्याम गसोष ये प्रतमयोरं शसोन भ्यसोभ्यं पंचम्या अतु एकवचनस्यच सामााकम इति सप्त सूत्राणि संति आदेशह अत्यंतं सरलह एव भवति ततह अन्तादेशह इतियदा पश्यामह अर्थाद्युष्मद अस्मद इत्यत्र अंत्यभागस्यादेशह तत्र प्रतमा चतुर्थी पंचमी शस्थी इत्यवं चतस्रुष विभप्तिशु एकवचने बहुवचनेच वन्फोर फर्स्ट कॉलम और थर्ड कॉलम एवं स्मरनार्थम सारल्यं भवति तत्र सर्वत्रापी शेशे लोपह इत्यनेन टी लोपह अधु इत्यस्य भागस्य लोपह भवति ए कुत्र चतस्रुष विभप्तिशु प्रतमा चतुर्थी पंचमी शस्थी टा ओस नि इती त्रिशु प्रत्य येशु यकारा देशह भवति योची इती सूत्रेन त्वया युवयोह त्वयी एवं त्रिशु एवं एवं मया आवयोह मयी इती त्रिशु प्रत्य येशु योची इत्यनेन यकारा देशह भवति अन्यत्र सर्वत्रापी आकारह अंता देशह भवति सूत्राण बिन्णानी संति युष्मलस्मदोर नादेशय द्वितियायांच प्र्थमाय श्च्ट्विवचने भाशयां इती सुत्रत्रय मस्ति किन्तु आदेशह सर्वत्र आकारहां लोपह यकारह आकारह इती त्रयाह संभवंती अंत्य भागस्य मपर्यंत आदेशह इती यदा पश्यामह बहुवचने जसी एव आदेशह भवती यूयम वयम इती अन्यत्र सर्वत्रापी युश्म अस्म इत्येव श्रुयते युष्मान युष्माभिही, युष्मभ्यम युष्मत, युष्माकम युष्मासु, कोपि आदेशह न भवति द्विवचने सरवत्र युव आव इति भवति, युवाम युवाभ्याम युवयोहु, आवाम आवाभ्याम आवयोहु एकवचने तु त्वाहव सौ शु प्रत्यये त्वम अहम तुभ्यमह्यव गई गे प्रत्यये तुभ्यममह्यम तवममव गसी गस प्रत्यये तवमम अन्यत्र सर्वत्र एकवचने त्वम इत्यादेश त्वाम त्वया त्वयी माम मया मही इति आदेशह भवति, एवं मत्त्त्त्त इत्यत्रापि, त्रयाह विशिष्टादेशाह संति, त्वाम इति एकवचनस्य, सामान्यादेशह मपर्यंतस्य, एवं त्रिशु खंडेशु अधीत्य, तत्त द्विभक्तों किम भवति, इति यदि अभ्यासम कुर्मह, तरही अनयोहो, शब्दयोहो, आदेशह विधियते, एकवाक्ये, पदाथपरस्य, अपादादवी स्थितस्य, एकस्मिन्नेवा वाक्ये, एताभ्याम, शब्धाभ्याम, प्राक, अन्यदेकम, पदम् विध्यते, अपिक एतवús शब्दव, श्लोके, पादस्य आदवux नस्तह, इत्यस्तिचेत, तत्र आदेशह विधियते संपूर्णस्य शब्दस्य, प्रातिपदिका प्रत्यय समुहस्य स्थाने, शष्ठी चतुर्थी द्वितिया, इती तीस्रशु विभक्तिशु, द्विवचने वाम नव इत्यादेशह, बहुवचने वाह नह, वस नस रुत्वं विसर्गस्च भवति, एकवचने, द्वितियाईकवचने त्वाम इत्यादेशह, चतुर्थी शष्ठियो होतु, ते मे इत्यादेशह, अतहा, त्वा वाम वह, ते वाम वह, ते वाम वह, इती द्वितियम रोपम भवति, कुत्र इदम रोपम प्रयोक्तव्यम इत्य त्रापी नियम आहस्माभिही द्रश्टाः अनन्वा देशे विकलपेन भवति अन्वा देशे तू नित्याम आदेशा भवति च वाहाअ एव पंच भिही योगे आदेशा नभवन्ति, इत्यादी नियम आह द्रश्टाः थकारांत हा एकएव शब्द हा कुल्लिखित हा अग्नि मत इती प्रक्रियायाम नकस्चित विशेश हा जलान जशोंते इती जश्ट्वेन दकार हा संभवे सती खरीच इत्यनेनवा वावसाने इत्यनेनवा चर्थ्वं भवती अनेनस्माभिही नवमाध्याय हा समाप्त हा अग्रे इतोपी केचन हलन्त पुल्लिंग शब्दा हा अवशिष्टास्थ तेशाम विशये अग्रे दशमाध्याये वयं पठिश्यामा ये नाक्षर समामनायम अधिगम्य महेश्वरात कृच्नम् व्याकरणं प्रोक्तं तस्मय पाणिनये नमह वाक्यकारं वररुचिं भष्यकारं पतंजलिं पाणि निम्सूत्रकारंच प्रणतोस्मि मुनित्रयं नत्वा सरस्वतीम देवीम शुद्धां गुन्यांकरों यह पाणिनीय प्रवेशाय लगुसिद्धां तकवु मुधीम्